SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए।
सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय मां सरस्वती। नमस्कार दोस्तों, SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। 3 मई 2023 का दिन है, रात के नौ बजकर दस मिनट हो रहे हैं। आप सभी का स्वागत है इस स्पेशल वीडियो में। और स्पेशल वीडियो नहीं, ये एक सुपर स्पेशल वीडियो है आप सभी लोगों के लिए। और ये वीडियो बनाने की वजह क्या है, आज है FOMC यानी कि फेडरल ओपन मार्केट कमेटी, जिसको चेयर करते हैं मिस्टर जेरोमे पावेल। आज इंटरेस्ट रेट डिसीजन है। इंटरेस्ट रेट डिसीजन मतलब वो रेट जिस पर कि बैंक को पैसा मिलता है, ठीक है, या बैंक जो आ, पैसा लेंड करते हैं फेडरल रिजर्व को, वो लास्ट 5% था। उम्मीद 5.2%, 5.25 की करी जा रही है, 5.25 ही आउटकम आएगा भी, लेकिन, लेकिन हो सकता है कि उसके साथ जो कमेंट्री है वो डॉविश हो या हॉकिश हो। मतलब फेड कहे कि जी अब हमने कर दिया, हमें नहीं लगता है कि अब इसके आगे, because मार्च में भी लोग यही एक्सपेक्ट कर रहे थे, इससे पहले भी लोग यही एक्सपेक्ट कर रहे थे फरवरी में, अब मई में भी एक्सपेक्टेशन है कि मई के बाद जून से फेड कहेगा कि नहीं जी अब हम और रेट हाइक्स नहीं करेंगे। अगर फेड ये कहता है कि हम और रेट हाइक्स नहीं करेंगे, हो सकता है कि हम आने वाले समय में इंटरेस्ट रेट को कम भी करना शुरू कर दें, ये पॉइंट पॉजिटिव होगा GOLDSILVER के लिए। आपको पता है बैंकिंग क्राइसिस अमेरिका में पिछले कुछ महीनों में देखने के लिए मिली है। फर्स्ट कैपिटल बैंक था एक, उसमें भी अभी प्रॉब्लम्स उभर के आई हैं। उसके अलावा भी जिस तरह से सिचुएशंस चल रही हैं वो पॉजिटिव नहीं है। कल जेनेट येलन ने कहा है कि 1 जून तक अमेरिका में डेट क्राइसिस हो सकता है और डेट पेमेंट्स पे डिफॉल्ट हो सकता है। बहुत कुछ नेगेटिव चल रहा है जिसका हमें इम्पैक्ट इक्विटी मार्केट्स पर पड़ता हुआ दिखाई दिया। मैं बाकी की बात करूं तो कमोडिटीज में ऑलरेडी आप देखेंगे कि SILVER SILVER कह रहा हूं, CRUDE मल्टी मंथ्स लो पे है, COPPER मल्टी मंथ्स लो पे है, ZINC मल्टी मतलब जो, जो एनर्जी और मेटल पैक है वो मल्टी मंथ्स लो पर चल रहा है। केवल GOLD और SILVER हैं जो कि अभी नए लाइफ टाइम हाइज की तरफ जा रहे हैं। तो आज का जो दिन है, मेरी बात को समझिए, आज का जो दिन है, आज का जो डिसीजन है वो बहुत क्रूशियल होगा। यही रात अंतिम, यही रात भारी। तो मैं आपको थोड़ा सा समझने में मदद करूंगा कि क्या हो सकता है, क्या पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं और उनका क्या इंपैक्ट पड़ सकता है। सबसे पहले हमें GOLD के चार्ट को समझना होगा।
देखिए, GOLD में ओवरऑल हमें एक तेजी का मूवमेंट बनता हुआ दिखा और ये दो दिन में, ये कल में और आज में मोटा-मोटा बारह तेरह सौ पॉइंट GOLD चढ़ा है। समझे आप? कल का लो था 59,700 का, अगर आप ये कल का कैंडल देखें तो 59,700 का और आज का हाई है 60,000 का, 61,000 का सॉरी। तो इस हिसाब से आप देखें तो लगभग 1300 पॉइंट की स्ट्रेट तेजी विदाउट एनी मेजर रिवर्सल हमें आती हुई दिखाई दी है। अगर हम किसी भी चार्ट फ्रेम पे देखेंगे, टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो ये movement without any major retracement आते हुए दिखाई दी है। अब यहां के दो आउटकम्स हो सकते हैं दोस्तों, मेरी बात को समझिएगा, दो आउटकम्स हो सकते हैं। अगर GOLD 60,850 के ऊपर बंद होता है तो ये क्लोजिंग एक पॉजिटिव क्लोजिंग कही जाएगी। मेरी बात पर गौर करिएगा, अगर मार्केट 60,850 के ऊपर बंद होती है तो ये क्लोजिंग एक पॉजिटिव क्लोजिंग GOLD के लिए कही जाएगी और हो सकता है कि GOLD हमें नए हाइज की तरफ जाता हुआ दिखाई दे, जिसकी पॉसिबिलिटी बिल्कुल है। वहीं पे GOLD अगर 60,850 के नीचे बंद होता है और GOLD उन, साठ हजार चार सौ, sixty thousand four hundred को तोड़ देता है तो फिर हमें फर्दर जो लोज बने हैं उनकी तरफ जाता हुआ GOLD दिखाई देगा। तो क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट होगी। इंटरनेशनल मार्केट में अगर 2007-2008 के नीचे, मैं स्पॉट की बात कर रहा हूं, 2007-2008 के नीचे GOLD जाता है तो हमें एक रिट्रेसमेंट आता हुआ दिखाई दे सकता है। अभी हम जितने भी टाइम फ्रेम्स पे बात करें, जितनी भी चीजें देखें, वो सारी GOLD की तरफ पॉजिटिव हैं, वो सारे इंडिकेशंस जो हैं वो GOLD के लिए पॉजिटिव है। और अगर चीजें GOLD के फेवर में आती हैं, कुछ भी ऐसे स्टेटमेंट्स निकल कर आते हैं जो GOLD के फेवर में हैं, तो हो सकता है कि हमें कल एक गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिले। वहीं पर अगर डोविश टोन देखने के लिए मिलती है, इंटरेस्ट रेट हाइक के बाद फेड ये बात कहता है कि हम आने वाले समय में देखेंगे, मेरी बात को गौर से समझिएगा, अगर फेड ये बात कहता है हम आने वाले समय में मॉनिटर करेंगे, देखेंगे, अभी और इंटरेस्ट हाइक्स, रेट हाइक्स की जरूरत पड़ सकती है और अगर पड़ेगी तो हम करेंगे, ये स्टेटमेंट GOLD के लिए नेगेटिव होगी, SILVER के लिए नेगेटिव होगी और फिर हमें कल एक गैप डाउन ओपनिंग देखने के लिए मिल सकती है। यहां पर श्योर होके कुछ भी नहीं कहा जा सकता। क्लोजिंग के हिसाब से 60,850 के ऊपर की, 60,850 के ऊपर की क्लोजिंग GOLD के लिए पॉजिटिव होगी। इंडियन इंटरनेशनल मार्केट में 2020 के ऊपर की क्लोजिंग GOLD के लिए पॉजिटिव होगी, ये बात आप याद रखिएगा। ये दो पॉइंट्स हैं जो मुझे अभी समझ में आ रहे हैं। ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो GOLD इस समय सारे रेजिस्टेंस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। केवल सेवियर ये हो सकता है कि अगर रात में कुछ भी नेगेटिव स्टेटमेंट निकल कर आता है तो कल एक गैप डाउन ओपनिंग हमें मिल सकती है। बट फर्दर वीकनेस के लिए दो लेवल तोड़ने बहुत जरूरी है। पहला लेवल 60,380 के नीचे GOLD का ट्रेड करना बहुत जरूरी है और दूसरा लेवल लॉन्ग टर्म बियरिशनेस के लिए उनसठ हज़ार छह सौ, fifty nine thousand six hundred के नीचे ट्रेड करना GOLD का बहुत जरूरी है। इन दो लेवल्स को आप ध्यान में रख लीजिए। तो ये है GOLD के ऊपर। थोड़ा सा SILVER के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं। 76, अच्छा SILVER जुलाई कॉन्ट्रैक्ट की बात हम कर रहे हैं, याद रखिए 76,600 पे GOLD चल रहा है, सॉरी SILVER चल रहा है। और अगर मैं बात करूं आज के हाई की तो 76,838 का हाई है, 75,813 का लो है। तो मार्केट अपने हाई की तरफ ही चल रही है। और अगर मार्केट 76,200 के ऊपर सस्टेन कर रही है तो ये एक पॉजिटिव साइन होगा। बियरिशनेस के लिए 75,700 के नीचे सस्टेन करना जरूरी है। मेरी बात को फिर से समझिए, 75,700 के नीचे सस्टेन करना जरूरी है फॉर फर्दर बियरिशनेस। तो GOLD और SILVER दोनों की ही क्लोजिंग पॉजिटिव होते हुए दिखाई दे रही है, बट यहां से श्योर होके ये कहना कि कल हमें GOLDSILVER ऊपर ही मिलेंगे ये मुश्किल है। हाँ, अभी के लिए इंडिकेशन जो है वो पॉजिटिव है। रेजिस्टेंस 61,030 का रेजिस्टेंस है, 61,420 का रेजिस्टेंस है और फाइनल रेजिस्टेंस 61,980 का दिखाई दे रहा है ऊपर की तरफ। थोड़े ऊपर के रेजिस्टेंस हैं लेकिन यही है। वहीं पे अगर मैं सपोर्ट की बात करूं तो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो आ रहा है वो सिक्सटी, आ, 60,400 के आसपास दिख रहा है, इंपॉर्टेंट मेजर सपोर्ट। उसके नीचे चला जाता है तो फिर 60,080 के आसपास सपोर्ट है और फाइनल सपोर्ट 59,600, उसके नीचे क्लोजिंग GOLD में जितनी भी तेजी की संभावनाएं हो सकती हैं उनको खत्म कर देगी। बट ये दूर की बात है, ये जो भी कुछ होगा कल होगा। कल किस तरह से मूवमेंट आती है, यानी आज रात में इसके बाद कल आ, किस तरह से, because दो टाइम को आप समझिएगा, एक तो 11:30 बजे जब इंटरेस्ट रेट का डिसीजन आता है और उसके बाद 12 बजे जब प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने के बाद की मूवमेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है इंटरेस्ट रेट आने के बाद से। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है, प्लीज इसे मिस मत करिएगा। जो भी पोजीशंस आप लेकर जाएं दोनों तरफ के लिए तैयारी करके रखिएगा, बाइंग की भी सेलिंग की भी, किसी भी तरफ मूवमेंट हो सकती है। अभी कॉन्फिडेंस के साथ कुछ भी कहा नहीं जा सकता, जो सिचुएशन अभी बन रही है उसमें कॉन्फिडेंस के साथ ये बिल्कुल कहा नहीं जा सकता कि GOLD जो है वो आपको दो हज़ार 2050 पहले मिलेगा या 1990 पहले मिलेगा। हाँ, ये मैं आपसे जरूर कह सकता हूं कि अगर 60,850 के नीचे GOLD बंद होता है तो थोड़ा सा एक नेगेटिव स्टेंट रहेगा, उसके ऊपर बंद होता है तो संभावनाएं पॉजिटिव साइड की ज्यादा हो जाएंगी। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको थोड़ी बहुत हेल्प करेगा चीजों को समझने में। फेड क्या होता है, FOMC क्या होती है, इसके बारे में मैंने डिटेल में बात करी है अपने टेलीग्राम चैनल में। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, जाइए वहां से हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए। जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं वो वहां पे आपको मिल जाएंगे। अच्छा, SILVER जुलाई के कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको रेजिस्टेंस और सपोर्ट बता देता हूं। जो रेजिस्टेंस होगा वो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 77,200, 77,900 और 78,200 पे देखने के लिए मिलेंगे। वहीं पे अगर मैं सपोर्ट की बात करूं तो जो सपोर्ट होगा 75,700, 75,200 और 74,800 के आसपास आते हुए दिखाई देंगे। ये हैं इंपॉर्टेंट लेवल। एक बार फिर कोई भी डिसीजन लेने से पहले, कुछ भी निर्णय लेने से पहले आप सेल्फ एनालिसिस जरूर करिए, क्योंकि मार्केट में कुछ भी आप ऐसा करेंगे जिससे आपकी कैपिटल को नुकसान हो सकता है तो वो जिम्मेदारी आपकी होगी। लेकिन हाँ, ओवरऑल यहां पर सर्टेनली या सर्टेनिटी के साथ कुछ भी नहीं किया जा सकता, कहा जा सकता है। चार्ट GOLD SILVER में जरूर पॉजिटिव की तरफ है, ओवरबॉट हैं, पॉजिटिव हैं। अगर मार्केट में कोई भी डिसीजन इस तरह से आता है फेड की तरफ से या इस तरह की फेड की कमेंट्री आती है कि हम आने वाले समय में भी इंटरेस्ट रेट हाइक्स जारी रखेंगे, वो GOLD के लिए एक बहुत ही निगेटिव इंडिकेशन होगा नीचे की तरफ जाने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। बहुत जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और अगर आप लोग इसे लाइक करेंगे तो फेड का डिसीजन आने के बाद भी मैं रात में एक वीडियो रिकॉर्ड कर दूंगा, तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, अपना प्यार बनाए रखिएगा। और जो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।